नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर। आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर संबंधित है मीनापुर प्रखंड के बाड़ा भारती पंचायत से, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं इस पंचायत के निवासी। और आप दर्शकों को बता दें कि यह पूर्व में सरपंच रहे हैं कृष्ण कुमार जी, साथ ही साथ इनके पिताजी श्री सीताराम जी। और आज हम लोग बात कर रहे हैं इस पंचायत की बेहतरी के विषय पर कि ये जो पंचायत चुनाव आने वाला है 2021, इसमें पहले चूंकि ये सरपंच रहे हैं, साथ ही साथ पिछली बार इनके परिवार से मुखिया की कैंडिडेट रही, सेकेंड स्थान रहा। इस बार इनकी क्या योजना है और पंचायत का जो विकास हुआ है वो कितना हुआ है, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। और साथ ही दर्शकों को हम बता दें कि ये जो कार्यक्रम है पूरा का पूरा सामाजिक है और इस सामाजिक कार्यक्रम में हम आपको ग्राउंड से अवगत कराते हैं, जहां पर जो माहौल है, जिस तरह से बातें हो रही है, जिस तरह से जो प्रतिनिधि हैं या जो अ, अभी प्रतिनिधि के रूप में आने को लेकर तैयारी कर रहे हैं, क्या विचार है, उससे हम आपको अवगत कराते हैं। तो आप लोगों को कहेंगे कि बने रहें, देखें कि बाड़ा भारती जो ये पंचायत है इसमें किस स्तर से बदलाव की ज़रूरत है। तो आप दर्शकों के लिए अ, मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप लोग अपने स्तर से भी कमेंट करेंगे कि इनकी बात, इनके विचार से आपको कितनी सहमति है। कृष्ण कुमार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे कार्यक्रम में।
आपका भी धन्यवाद।
जी, अ, आपका भी सीताराम जी बहुत बहुत स्वागत है।
ठीक है, आपका भी धन्यवाद।
हम दर्शकों को बता दें कि सीताराम जी ने अभी हमारी जो इनसे बात हुई है तो इन्होंने कहा कि पहले जब जिस समय पंचायती राज व्यवस्था अ, अपने यहाँ एक बार बीच में चुनाव होकर बहुत दिनों तक नहीं हुआ, उस समय ये उपमुखिया रहे हैं। अ, इसी पंचायत से संबंधित और पंचायत एक साथ जुड़ा हुआ क्षेत्रफल ज़्यादा था उस समय में रहे हैं। तो सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि आप बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं और समाज को बराबर देख मतलब देख रहे हैं, अपने अ, प्रशासनिक स्तर से भी देख रहे हैं कैसे काम हो रहा है, तो किस तरह से लगता है यहाँ पर जो पहले की स्थिति थी आज की स्थिति में कितना बदलाव हुआ है? क्या लोग जागरूक हुए हैं वर्तमान समय में या पहले के लोग ज़्यादा जागरूक थे?
जागरूक तो अभी हुए, लेकिन उस स्तर का जागरूक नहीं हुए। उस समय बुद्धिमानी का जागरूक लोग कम बेस में रहते थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
अभी लोग छल प्रपंच में चल रहे हैं सारे लोग, समझे ना।
हम्म, पहले सामाजिकता होती थी।
पहले सामाजिकता हम लोगों के टाइम में जो है, जो भी पंचायत उंचायत करते थे, केस फौजदारी बाहर नहीं जाता था।
हम्म, हम्म,
हम लोग अपने स्तर से समाज के साथ बैठ उठ कर जो है कर लेते थे और लोग मान जाते थे, केस बहुत कम होता था।
हम्म, जी जी। तो देखिए दर्शकों के लिए जो मैंने अभी इनसे जो अ, पूछा है कि समाज सामाजिकता, सामाजिकता मतलब हम जो सामाजिक प्राणी है मनुष्य, तो उसमें सब लोग मिलकर एक साथ रहें और एक दूसरे की बेहतरी के लिए काम करें। लेकिन इस बार जो स्थिति है, वर्तमान स्थिति में बहुत सारे लोग व्यक्तिगत भी सोच रहे हैं, लेकिन उन्हें सामाजिक सोचना चाहिए। साथ ही साथ कृष्ण कुमार जी आपका भी स्वागत है और हम आपसे जानना चाहेंगे हमारे इस कार्यक्रम में कि वर्तमान स्थिति में आप युवा हैं और साथ ही साथ समाज में सक्रिय रहते हैं, वर्तमान स्थिति क्या है, विकास का कैसा दौर चला है पिछले पाँच वर्षों में, कम से कम वो हमें बताइए दर्शकों को कितना विकास हुआ है आपके पंचायत में।
देखिए, विकास जो होना चाहिए, जिस जो नीतीश कुमार जी जितना चीज़ फंड या कोई भी चीज़ दिए, उतना विकास रियल में दिखा नहीं। अब मुख्य रूप से जल नल योजना, जल नल योजना जो है कि कहीं जल है तो नल नहीं है, नल है तो जल नहीं है। यह पूरे भ्रष्टाचार का भेंट जो है चढ़ गया। कहीं अगर पानी निकल भी रहा है तो जगह जगह पाइप फूटा हुआ है, पानी निकल रहा है। इंदिरा आवास में घूसखोरी बढ़ गया आपका, जो प्रधानमंत्री अभी चल रहा है। दूसरी चीज़ है कि कहीं कहीं जो जो भी सड़क टूटा हुआ है तो आज भी वैसा ही है। बाढ़ आई, बाढ़ के बाद हम लोग का जो क्षेत्र है इधर, वो पूर्ण रूप से बाढ़ से ग्रसित है, लेकिन उसके बाद भी अभी तक सड़क पुल पुलिया का मरम्मत का काम वर्तमान मुखिया द्वारा नहीं कराया गया।
हम्म, हम्म।
यही है। और मुख्य मुद्दा जो मेरा आगे का है कि सबके साथ सबका विकास, सभी जाति धर्मों को लेके साथ चलना है और विकास करना है।
जी। जी। तो आपकी नज़र में जो सरकार की योजनाएं आ रही आई है ग्राउंड पर वो नहीं पहुंच पाई है, ऐसा कहना चाहेंगे?
नो, हाँ, ग्राउंड पर नहीं है। कहीं से भी आप घूम रहे हैं, देख रहे हैं, कहीं भी किसी भी वार्ड में नज़र उठा के देखिएगा तो आपको नहीं मिलेगा कि कहीं पानी सुचारू ढंग से चल रहा है।
जी। हम्म।
सरकार का जितना एक्सपेंस हुआ है, खर्च हुआ है,
नहीं चल रहा है।
उस हिसाब से कहीं से भी उसका जो है धरातल पर नहीं है।
जी। तो एक बात हम आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि आप पिछले बार आपके परिवार से चुनाव में आप लड़े थे, तो अभी आप जो विपक्ष के रूप में भी कहते हैं ना कि लोकतंत्र में विपक्ष का भी अपना महत्व है, तो वर्तमान परिस्थिति में आप विपक्ष के रूप में तो हैं ही, तो कितना आप काम कर पा रहे हैं, कितना सहयोग लोगों को कर पा रहे हैं?
हम ही लड़े थे। हम्म, हाँ। जहाँ तक भी होता है लोगों का सहयोग हर चीज़ में सुख दुख में साथ देते हैं। अब सत्ता में तो है नहीं कि किसी को हम कुछ बेनिफिट करा सके, लेकिन जहाँ गलत होता है तो अपने स्तर से हम विरोध करते हैं उसका और समाज के साथ में लेके चलने का प्रयास करते हैं।
हम्म। जी।
यही है।
तो इस बार की भी तैयारी आपकी है कि आप इस बार चुनाव में आएंगे?
हाँ, इस बार भी चुनाव की तैयारी मेरा पूरा है और इस बार चुनाव जनता, आगे जनता का फैसला है, लेकिन जनता पूर्ण रूप से मेरे साथ है।
जी। तो इस बार विकास होगा यदि आपको लोग लोग अगर सहयोग करते हैं और आपको प्रतिनिधि चयन करते हैं तो?
निश्चित तौर पर विकास होगा और हम अपने पंचायत को भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाएंगे और प्रयास करेंगे कि आधार आदर्श पंचायत मेरा जो है कि मीनापुर में बने।
जी।
यही मेरा प्रयास।
जी। तो दर्शकों को मैं बता दूं कि ये पंचायत की स्थिति इन्होंने बताई और मैं आप दर्शकों के लिए जो ये अभी ये वीडियो बना रहा हूं, जो आप देख रहे हैं, तो आगे भी हम आपसे सवाल पूछने आएंगे। संभावना है अगर सब लोग अगर आपको सहयोग करें और आप प्रतिनिधि बने, तो आपने अभी हमारे चौपाल में जो बात कही है कि भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाएंगे, तो इस पर फिर हम आपसे सवाल पूछेंगे। क्या सहमत रहेंगे आप?
एकदम निश्चित तौर पर आप, हम आशा रखेंगे कि आप आए और फिर हमारी आपकी मुलाकात हो।
जरूर जरूर। तो देखिए, ये बातें पंचायत के स्तर पर हैं और समस्या देखने को मिल रही है। इस पंचायत में जो योजनाओं की बात बताई, खैर वो अधिकारी पदाधिकारी स्वयं इसको जांचें परखें, लेकिन जो इन्होंने बात बताई है वो ऑथेंटिक बात है, क्योंकि ये भी पहले के यहाँ पर कैंडिडेट रहे हैं और ज़रूर जुड़े हुए हैं और समाज के एक जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन है वो अगर ये समस्या बता रहे हैं तो समस्या है, इस पर निदान भी निकलना चाहिए। और साथ ही साथ चुनाव का माहौल है, तो दर्शकों से मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप सभी इनके विचारों से आपको मैंने अवगत कराया है, सोच कर समझ कर अपने वोट का प्रयोग करें, बेहतर प्रयोग करें, ये बात ज़रूर है, तभी ये विकास का जो रास्ता है वो सफ़र आगे तय होगा। हम ये जानना चाह रहे हैं कि इस बार जो पंचायत चुनाव में बेसिकली देखा जाता है कि लोग बहुत सारी बातों पे वोटरों को उलझाकर और अपने माध्यम अपने तरफ लाने का प्रयास करते हैं, तो इस बार आप क्या कुछ कहना चाहेंगे दर्शकों को कि विकास को लेकर किस तरह बताएंगे आप?
देखिए, हम तो पूरे पंचायत, चाहे मेरे पंचायत के जितने भी लोग हैं, हम यही कहना चाहेंगे कि जहाँ भी स्वच्छ छवि अच्छे लोग मत का दान देना है और अच्छे लोगों का चयन करें और उनको चुनाव में सफल बनावे। अगर हमसे भी बेहतर कोई है या हम सबसे बेहतर हैं तो हमको वोट दें और हमारी कार्य प्रणाली को देखें।
जी जी। तो ये इनका जो विचार है वो बहुत ही उत्तम आपका विचार है कि आप देखें, समझें और बेहतर उम्मीदवार का चयन करें। हम आपसे भी जानना चाहेंगे सीताराम जी, जो इन्होंने बात कही अभी पंचायत के विकास को लेकर, चुनाव भी आने वाला है, आपका एक्सपीरियंस पहले का भी है, क्या लगता है लोग जो वोटर हैं, जो सब जो समाज में मतलब वोट देंगे और बेहतर प्रतिनिधि का चयन करेंगे, उन लोगों की क्या लोग मेंटलिटी कैसी रहती है और किस तरह से उन लोगों को गलत तरीके से घुमाया जाता है, या इस बार न घूमे तो क्या कहना चाहेंगे आप?
ना घूमेंगे तो अच्छा कैंडिडेट को चुने वो लोग।
जी।
जो स्वच्छ छवि का हो, विकास करने लायक हो इस पंचायत में, उसको चुन ले,
जी, तभी विकास होगा।
तभी विकास होगा।
तो देखिए ये बातें यहाँ पर हैं कि स्वच्छ छवि के लोगों को चयन करें और अपने मत का प्रयोग बेहतर तरीके से करें और समझ कर करें। किसी भी जात पात भेदभाव या आस पड़ोस की कहानी पर आप न आए। मत का प्रयोग मतलब पूरे पंचायत के विकास का केंद्र बिंदु जो है वो आपके प्रतिनिधि के ऊपर होता है कि वहाँ से ही विकास शुरू होगा, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो आखिरी में आप हमारे दर्शकों के लिए और आप ही के यहाँ के लोग बहुत सारे मतलब हमारे दर्शक हैं, क्या संदेश उन्हें देना चाहेंगे इस चुनाव को लेकर?
संदेश तो अंत अंत में हम यही देंगे कि अच्छे प्रतिनिधि का चयन करें और जो स्वच्छ लोग समझ में आता है उसको मत का दान करें और फालतू चिकनी चुपड़ी बातों में न आवे, पहले परखे और फिर मतदान करें।
चलिए, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए।
जी धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद।
दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे इस कार्यक्रम को इतने समय तक सुना, समझा और हम आपको जो ये दिखा रहे हैं इसका पर्पस है कि आप जो जिस पंचायत, जैसे कि अभी मैंने बाड़ा भारती पंचायत की बात की है, तो इसी तरह का पंचायत हमारे पूरे बिहार में है और जैसी माहौल, जिस बातों को लेकर हम लोग चर्चा कर रहे हैं वो उसी सब जगह चर्चाएं हो रही है। तो आप भी अपने अपनी बातों को, अपने पंचायत की चर्चा को इस यहाँ से मिलान करें और आप जो बातें इन्होंने कही है कि बेहतर प्रतिनिधि का चयन करना ही अभी आपका मेन उद्देश्य होना चाहिए, आपके वोटिंग का उद्देश्य होना चाहिए। कहीं से जात पात भेदभाव में ना आए, किसी भी चिकनी चुपड़ी बातों पर आप भरोसा न करें। आने वाले समय में वही लोग फिर आपको ठगेंगे। वोट का प्रयोग जरूर करेंगे, वो आपका अधिकार है। बेहतर करें, बेहतर बनेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन रमेश कुमार के साथ मैं अभिषेक आनंद, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।